नमस्कर दोस्तो भारत में नदियों की इस्थिती एक बड़ी चिंता है अगर हमें प्रकर्ति को बचाना है तो नदियों को साफ रखना बहुत जरूरी है हाला कि हमारे देश में हर साल नदियों को साफ करने के लिए करोड़ों रुपे खर्श तो किये जाते हैं लेकिन फिर भी इस्थिती में कोई सुदार नहीं है लेकिन आज हम आपको एक ऐसी नदि के बारे में बताने जा रहे हैं जो की एक मिसाल है कि अगर हम इनसान चाहें तो नदियों को साफ रख सकते हैं दरसल हम बात कर रहे हैं भारत की सबसे साफ नदि के बारे में तो चलिए आपको बताते हैं इसके बारे में दोस्तो भारत की सबसे साफ नदी का नाम है उमन गोत जो मेगाले की राजधानी श्रीलोंग से 95 किलोमीटर दूर भारत बांगलादेश सीमा के पास इस्थित पूरी जयंतिया हिल्स जिले के दाव की कजबे में पहती है हाला कि ये नदी डोकी नाम से प्रसिद है इस नदी को देखकर आप भी कहेंगे कि अपने देश में हर नदी को ऐसा ही होना चाहिए इस नदी का पानी इतना साफ है कि इसके तल का एक एक पत्थर क्रिस्टल की तरह नजर आता है इस नदी की सफाई का अंदाजा आप इस बात से लगा सकते हैं कि जब इस पर नाव चलती है तो ऐसा लगता है कि मानो वो किसी कांच की पारदर्शी तुकड़े पर तेर रही हो जो भी परियटक यहां इस नदी को देखने आते हैं उन्हें लगता है कि वो किसी और ही दुनिया में आ गए है बता दे ये नदी बांगला देश और भारत के बीच बहती है आपको बता दे कि ये नदी अपने आप साफ नहीं हुई है बलकि इस इलाके में रहने वाले खासी आदिवासी समुदाए के लोगों ने इस नदी की सफाई हर दिन की है दरसल ये परंपरा इनके पूर्खों से चली आ रही है और इनका मानना है कि सफाई इनके संसकारों में है उमन गोत नदी तीन गाओं दावकी, दारंग और शेनांग डेंग से होकर पहती है इन तीन गाओं में करीब तीन सो घर है और सभी मिलकर इस नदी की सफाई करते है वही नदी में गंदगी फेलाने पर पांच हजार रुपे तक का जुर्माना भी बसुला जाता है बता दे कि यहां महिने में तीन से चार दिन कम्यूनिटी डेके होते है और इस दिन गाओं के हर घर से कम से कम एक व्यक्ति नदी की सफाई के लिए आता है बता दे उमन गोत नदी ही साफ नहीं है बलकि इसके आसपास का नजारा भी बेहत खुबसूरत है हरे भरे जंगलों के बीच इस्थित इस नदी की तुलना लोग स्वर्ग में बहने वाली नदी से करते हैं नवंबर से अप्रेल तक यहां भारी संख्या में परियाटक आते हैं इस दोरान परियाटक यहां बोटिंग का लुफ्त उठाते हैं जबकि मानसुन के सीजन में बोटिंग बंद रहती है बता दे उमनगोत नदी से ही कुछी दूरी पर इस्थित मावली नांग गाउं हैं जिसे एश्या का सबसे साफ गाउं का दर्जा हासिल है तो दोस्तो अगर आप भी यहां गुमने जाएं तो इस गाउं को जरूर देखें दोस्तो ऐसा अदबुत नजारा तो हिंदुस्तान की नदियों में देखने को नहीं मिलता लेकिन फिर भी मिगाला के लोगों ने ये साबित कर दिया है कि अगर हम इंसान चाहे तो नदियों को साफ रख सकते हैं आपकी इस विशाय पे क्या राय है हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताए साथ ही वीडियो को लाइक और हमारा चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले ताकि देश और दुनिया की तमाम अनुखी खबरे हम आपके लिए लाते रहें